जैसे आराम दोस्तों तो आज हम बात करेंगे पाप कुंशा एकादशी की तो आए जानते हैं कब है ये एकादशी, इसका महत्व क्या है, पूजा विदी क्या है, मुहुरत क्या क्या रहेंगे अश्विन मास के शुकल पक्ष की एकदशी को पाप कुंशा एकदशी मनाई जाती है इस साल पाप कुंशा एकदशी 25 अक्टूबर 2023 को बुद्धवार को है कहते हैं अपने नाम के सुरूप इस एकदशी के प्रटाप से व्यक्ति के समस्त पाप मिट जाते हैं इस व्यक्ति को कठिन तपस्या के बरावर पुन्य मिलता है अर्थ एवमोक्ष की प्राप्ति होती है इस एकदशी पर भगवान पदमनाब की पूजा की जाती है इस साल पाप कुंशा एकदशी पर बेहद शुबसाईयोग बन रहा है जिसमें कुछ खास उपाई करने से आपके सारे बिगडे कारे बन जाएंगे तो आईए जानते हैं कौन-कौन से वो योग है या मूरत है तो पाप कुंशा एकदशी का जो मूरत है कि वो कब से स्टार्ट हो रही है मैंने यहां पर उपर मेंचन कर दिया अब यहां से नोट कर सकते हैं और इस व्रत का पारण जो है वो 26 अक्टूबर को होना है उसका भी क्या समय रहेगा यह भी मैंने यहां पर लिख दिया है अब जानते हैं कौन कौन से योग बन रहे हैं पाप कुंशा एकदशी पर इस साल व्रत्धी योग रवी योग त्री ग्रही योग का संयोग बन रहा है वरदी योग में बहुत शुब माना जाता है इस योग में किये गए काम पूजा सफल होती है कारे में वरदी होती है त्री ग्रही योग के प्रवाफ से चातक को धन और सुक की अनुभूती होती है एकादशी का वरत ग्रहों के असर को भी काफी हद तक कम कर देता है क्योंकि एकादशी का वरत है उसका प्रभाप सीदा मन और शरीड दौनों पर पड़ता है जब तीन ग्रहे एक राशी में विराजमान हो तो त्री ग्रही योग बनता है पाप कुंशा एकदशी पर मंगल, सूरे और बुद्ध तुला राशी में विराजमान होंगे इससे तिरी गही योग बनेगा आए जानते हैं कि आपको पूजा विदी किस प्रकार करनी है सुबह जल्दी उठकर इस्तान आदी से ने वरत हो जाएं घर के मंदिर में दीप प्रजुलित कर लें भगवान विश्नु का गंगा जल से अब शेक करें भगवान विश्नु को पुष्प और तुलसी दल अर्पित करें अगर संबफ हो तो इस दिन व्रत भी रखें भगवान की आर्थी करें भगवान को भोग लगाएं और यहां पे भोग में तुलसी अवश्चे चड़ा है बगएर तुलसी के भगवान विश्नु को भोग वो नहीं लेते हैं आईए अब जानते हैं कि पाप कुंशा एक अदशी पे आपको क्या क्या दान करना चाहिए जो व्यक्ति सुवर्ण तिल भूमी गौ अन जल जूते और छाते का दान करता है उसे यम्राज के दर्शन कभी नहीं होते हैं तो यह है महत्वता अपने पाप कुंशा एक अदशी की आपको कैसी लगी जरूर बताएगा और इसकी जो कथा है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूँगी तो अभी के लिए जैसी आराम